अक्षरा हसन के प्राइविट पिक्चिस जो लीक हुए थे उसमें अब आया है तनुझ विर्वानी का नाम आएए देखते हैं क्यूं अक्षरा हसन के फोटो लीक मामले में पुलीस ने कहा है कि वो अक्षरा के एक्स तनुझ विर्वानी से बात करने वाले हैं क्योंकि पुलीस के according अक्षरा के अलावा तनुच के पास ही ये सारी तस्वीरे थी इस मामले में तनुच का साफ कहना है कि उनका इस मामले से कोई लेना देना नहीं है और पुलीस मामले को investigate कर रही है तो पुलीस के मताबे कि ये picture सिर्फ दो लोगों के फोन में थी एक अक्षरा हसन के फोन में, दूसरे तनुछ वीरवानी के फोन में, क्योंकि वो एक रिलेशनशिप में थे तो शायद उस दौरान उनने पिक्चर शेयर कियोंगी तनुछ के साथ, लेकिन यहां पर अक्षरा ने एक यह भी चीज कही ना सागा कि भाई, उनका पुराना फोन जिस फोन से उनने पिक्चर ली थी, वो तो पानी में गर के डामेज हो गया था, तो बचाएगे की फोन जिसके पास यह पिक्चर होंगी, वो तनुछ वीरवानी का फोन. यहां पर एक चीज जो की बहुत अच्छी हुई है, वो यह है कि पुलिस इस मामले को इन्वेस्टिगेट कर रही है, जब इस तरह के मामले होते हैं, जहां पर पिक्चर लीक हुई है, या फिर यूनो रिलेशनशिप में खटास आ जाती है, लोग वीडियो लीक कर देते है तो उस मामले को नहीं दबा देते हैं, खेर छोड़ो यार मुझे अब और नहीं इतना प्रॉब्लम नहीं जाना है, मुझे प्रॉब्लम में नहीं फसना है, लेकिन यहां पर, you know, investigate कर रहे हैं, तो आगे future में अगर कोई ऐसा करने का सोचे का भी, तो उसके लिए की example सेट हो But we don't know what happened with that case, क्यूंकि शायद उसे पुब्लिक प्लाटफॉम पर नहीं बताया गया था, उससे अंदर यंदर दबा दिया गया था, and solve भी कर दिया होगा, but it's very nice that now people should know कि अगर आपने किसी के पिक्चिर लीक किये हैं, आप पर consequences हो सकते हैं, आपको punishment मिल सकती हैं, because now people are not going to keep quiet So all these leaking of pictures, all these things has to stop and very glad that police is taking the right action for it